Hello students, welcome to the pnt coaching classes, learn easily and smartly. तो आज हम पढ़ने वाले क्वेश्चन जिसमें बोला गया है female workers in Britain attacked the spinning jenny, explain. तो इस क्वेश्चन का मतलब है ब्रिटेन में जो female workers थे, जो औरतें थी, जो कि वर्क करते थे, वर्कर थे, वो काम करते थे, तो ब्रिटेन की उस female workers ने spinning jenny पे अटैक किया था। तो ऐसा क्यों किया था आपको यहाँ पे explain करना है। तो चलिए समझते हैं इसको आंसर से। तो इस आंसर में सबसे पहले समझते हैं कि spinning jenny क्या था। तो basically students, spinning jenny basically एक ये डिवाइस थी, एक मशीन थी जिसको बनाने वाले थे जेम्स हरग्रीव्स, और इसको बनाया था उन्होंने 1764 में। तो ये जो मशीन है वो एक्चुअली स्पिनिंग की जो प्रोसेस है उसको तेजी से करती थी। अभी स्पिनिंग क्या होता है पहले मैं आपको बताता हूँ स्टूडेंट्स कि जो कपड़े बनाने वाले जो कंपनियां होती हैं, जो बड़े-बड़े कारखाने होते हैं, वो धागों के जरिए ही कपड़े बनाती हैं। तो धागों को स्पिन करना पड़ता है। तो स्पिनिंग करने के एक तरीका होता है, एक प्रोसेस होती है। तो ये स्पिनिंग प्रोसेस को बहुत तेजी से कर सकती थी ये मशीन जिसका नाम था spinning jenny. और ये जो मशीन है वो जो लेबर की जो डिमांड है, जो मजदूरों की जो डिमांड है, जो मजदूरों की जरूरत होती है, उसको रिड्यूस कर रही थी, कम कर रही थी। तो इस मशीन को अगर कोई एक वर्कर उसके एक व्हील को, उसके चक्के को अगर एक घुमा देता है, टर्न करता है, तो उससे क्या होता है कि एक बार ही सिर्फ उसको टर्न करने से बहुत सारे स्पिंडल जो हैं, स्पिंडल क्या होते हैं, बेसिकली राउंड शेप की जो रॉड होती है उसको हम बोलते हैं स्पिंडल। तो बहुत सारी स्पिंडल जो है वो मोशन में आ जाती है, घूमने लगती है। तो उनके घूमने की वजह से एक ही टाइम पे बहुत सारे जो धागे होते हैं, जो थ्रेड्स होते हैं, वो स्पिन करने लग जाते हैं और इस रॉड्स पे वो स्पिन होने लग जाते हैं। तो इस तरीके से इस spinning jenny मशीन की वजह से बहुत सारा काम जो है वो बहुत फास्ट हो रहा था। तो अब बात करते हैं ऐसा क्या रीजन था, ऐसा क्या कारण था कि इस पे अटैक किया गया। तो एक्चुअली जो female workers थे स्टूडेंट्स, उनको अनएम्प्लॉयमेंट का डर हो रहा था। अनएम्प्लॉयमेंट का मतलब होता है कि उनकी जो नौकरी थी वो चले जाएगी, उनको ऐसा लग रहा था। एंड इसी वजह से उन वर्कर्स ने होस्टाइल किया, यानी कि विरोध किया इस नई टेक्नोलॉजी के आने के वजह से। तो जब spinning jenny को इंट्रोड्यूस किया गया था, लाया गया था, तब उस समय स्टार्टिंग में ये सिर्फ और सिर्फ सबसे पहले वुलन इंडस्ट्री में ही इंट्रोड्यूस की गई थी, लाई गई थी। यानी कि जो ठंडी के जो कपड़े होते हैं, जो वुलन क्लॉथ्स होते हैं, जो ऊनी कपड़ों की जो इंडस्ट्री होती है, वहां पे इसको लाया गया था। तो उस समय जो female workers थे, जो कि अपनी जिंदगी जी रहे थे अपनी हैंड स्पिनिंग से, यानी कि वो अपने हाथों से काम करके अपनी जीवन जी रहे थे, सर्वाइव कर रहे थे, तो उन लोगों ने इस नई मशीन पे अटैक करना शुरू कर दिया था। तो इस तरीके से इस मशीन जेनी के इंट्रोडक्शन से, यानी कि उनके आने से, ये जो कॉन्फ्लिक्ट थी, ये जो लड़ाई थी, वो बहुत लंबे समय तक के चलते रही। तो कुल मिलाकर के कारण अटैक का यही था कि उन्हें लग रहा था कि उनकी नौकरी चले जाएगी, अनएम्प्लॉयमेंट आ जाएगा, इसी वजह से वो इस spinning jenny मशीन पे अटैक कर रही थी। ओके स्टूडेंट्स, क्लियर है?
आई होप स्टूडेंट्स आपको ये क्लियर हो गया होगा। अगर आपको हमारी वीडियो से कुछ भी सीखने मिला या नॉलेज मिला तो प्लीज हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए एंड वीडियो को लाइक जरूर करें। आज के लिए इतना ही, थैंक यू।